जामताड़ा जिले में शुरू हुई जर्बेरा फूल की खेती करने वाले किसानों को पहरे लॉकडाउन और अब अत्याधिक बारिश ने मुर्जाकर रख दिया है जिस कारण किसान परेशान है बता दें कि जामताड़ा जिले में कुल 6 यूनिट जर्वेरा फूल की खेती पॉली सेट के अंदर माल्चिंग विधी से की जा रही है शत प्रतिशत अनुदान पर उद्यान विभाग द्वारा कराये जा रहे खेती से तैयार फूल पहले जहां लॉकडाउन में बिक नहीं पाया वहीं ज्यादा बारिश होने की वज़ा से फूल नहीं हो पा रहा है मोहरा गाउं के किसान अंचित विश्वास ने कहा कि पहली बार वैग्यानिक तरीके से जरवेरा फूल की खेती पॉली सेट के अंदर की फूल भी काफी बेहतर तैयार हुआ लेकिन उससे अच्छे आय की उम्मीद थी लेकिन पहले तो लॉकडाउन लगने के कारण बाजार नहीं मिला और जब बाजार खुला तो एक सब्ताह में हुई अत्याधिक बारिश ने फूल तथा पौधों को पूरी तरह से खराब कर दिया है वहीं जीला कृष्णि पताधिकारी ने कहा कि किसानों को घबराने की जरूरत नहीं है और ये फूल उनके लिए आमदनी बढ़ाने में काफी सहायक सिद्ध होगा नूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ